नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में, Poco C31 vs Moto G51 5G का फुल डेप्थ कमपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, C31 में 6.49 इंच जबकी G51 5G में 6.71 इंच की लेंथ मिलती है विडि की बात करें तो, C31 में 3.04 इंच जबकी G51 5G में 3.01 इंच की विडि मिलती है जोकी C31 से कम है बात करें थिकनेस की तो C31 में 0.35 इंच जबकि G515G में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो C31 में 194 ग्राम्स जबकि G515G में 208 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की C31 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में same ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में same ही 20 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो C31 में 6.53 इंचर जबकी G51 5G में 6.8 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन C31 में 720 by 1600 और G51 5G में 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio C31 में 80.97 प्रतिशत जबकी G51 5G में 85.64 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो C31 में 279 प्रतिश जबकी G51 5G में 387 प्रतिशत मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो C31 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में डेप्ट कैमरा देखने को मिलता है और G51 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो C31 में 7 different type के features मिल जाते है और G51 5G की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो C31 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 different features मिलते है और G51 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते है अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करे तो C31 में power of a GE832 ने जबकी G51 5G में Adreno 619 मिलता है चिप सेट की बात करे तो C31 में Mediatek Helio G35 और G51 5G में Qualcomm Snapdragon 480 Plus मिलता है बात करे RAM की तो C31 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 3 GB, 4 GB की RAM मिलती है जबकी G51 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 4 GB RAM मिल जाती है बात करे internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो C31 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 32 GB, 64 GB की storage मिलती है जबकी G51 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 64 GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में up to 512 GB है ओपरेटिंग सिस्टम की बात करे तो C31 में Android V10 Q जबकी G51 5G में Android V11 देखने को मिलती है बैटरी की बात करे तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करे तो दोनों phone में same ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बात करे प्राइस की तो C31 में 2 variant देखने को मिलते है जिसमें की 3 GB RAM 32 GB storage के साथ 8,499 रूपीज 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 8,999 रूपीज में मिलता है और बात करे G51 5G की तो उसमें एक ही variant मिलता है जोकि 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 14,999 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो Poco C31 में 4 फाइदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करे Moto G51 5G की तो उसमें 4 फाइदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है मेन कैमरा में G51 5G आगे है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है पफॉर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi 9 है दूसरा Xiaomi Redmi 9 है तीसरा Oppo A12 है और last competitor phone की बात करे तो उसमें Realme C11 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना